को ही स्टलाम-खाइल्च ट्र dur कोई बदर बदाएगा यह केबल को कटिंग करना आर्मेट को इस तरह कटना है well सरावन के लिए आसान होता है बात में इसके इंचुलेशन कटना है इंचुलेशन कटने का बाद अधिmeye सो इची लोशन उतरना हैं हुआ सडरी इस तरहा नाइप छी इंसलिशन कटीप लाक है वो ले 35ा5 खेया कर दिससके ये तरा नाइप चला राहे है कि अच्छो इसका है इक सी′जви को अथा ब्लके तरू आ हुआ इसका ब्द ग्लेन का केढल का जहार मेटे आ रिमोभ करना है आजरी मोभा को नहीं है 35 कर इसे इंत्री केढली से पूर एक शाट से रिमोभ कर रहा हूं जाज मोटी केढल होगा तो दोतक्रस करना है इस तरह तरना है जो आड़ी से काटिंग किया अधा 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 इसको इसी तरह करना है इसी से लग जाता है पेट इसके गिलेनिक असानी से लग जाता है बिलेन का साइज है वह साइज करी साइज से जाद करने हैं तो लेन का बाहर चला जाता है वह टार नहीं होता है गुंक निशा सिसे 20 ठोड़ने कर Hai कंपो जांक मैं जाधरत के इस उडिए सबसे आंए अब इसका अधा पट उपर अधा पट नीचे किस तरह कर रहा हूं अब लोग देन से देखिए यह रिंग है उपर रखने ज़रूरी उपर नीचे कभी भी नहीं रखो साथ और भी केबल हम लोग किया है नुजर आ रहे हैं सब्सस्याँ तरह रहें आंधर पतला के बोले नेथे शकूड्येवर से करना पर्अगा नहीं हो रहे कि वर शेये कि शकूड्येवरख Oh इस तरह ब्यान करो थोड़ा थोड़ा जो ग्लेंड का हुआ साड़ी आसानी से लागेगा जैसे जो अंदर कोई आर्मेट नहीं रहेगा इस तरह ओपर राके इसको लेबिल करो अबाद में रिंग फसा के ग्लेंड को टाइट करो असानी से हो जाएगा अब एक बाते हमारे चीमित कुछ भी सास्क्राइब करो कि लेंड लागिया हूं इजी से लागिया है अभी इसको अमलोग टाइट करने रेंज से एक विस्टाबर रेंस हो भी तो अच्छा है एक अमरे पास नहीं है इसलिए कि एक जस्टाबूल लिया एक पाइबरिस लिया पार अगलांड की लिए आपको अगलांड की वाइबरिस होई है तो रेंस से कर रहा हूं इसलिए कि करना तो परे काम है अगलेंड टाइट हो गया इसका बात उपर कर दो कवरें श्रावट है वह भी लगा दिया विप